हम पढ़ रहे हैं अध्धाय फॉलन और उसमें फॉलनों का ग्राफ कुछ त्रीकॉर्ण में थी फॉलनों के ग्राफ हम पढ़ चुके हैं जो बचे हैं आईए देखते हैं तो आज हम पढ़ेंगे य बराबर सेक एक्स का ग्राफ कैसे बनाते हैं Y बराबर सेकेक्स पक्राफ X के भी भिन्नमानों के लिए Y के मान ग्याद करते हैं X के मान डोमेन है हम जानते हैं जब Y X सेकेक्स है तो फलन का डोमेन वास्तवी संख्याम में से हमें 2N प्लस 1 पाई बाई 2 अर्थात N जहां N कोई भी पुढणांख है N कमान शुनिं रखेंगे हमें 5 बाई 2 मिलेगा N कमान एक रखेंगे 3 बाई 2 मिलेगा N कमान दो रखेंगे 5 बाई 2 मिलेगा इन मानों के लिए फरन परिभाशित नहीं होता है हम जानते हैं सेक एक्स सेक के पाई बाई टू, सेक के थ्री पाई बाई टू, सेक के फाई पाई बाई टू इत्यादी पे परिभाशित मान नहीं रखता है, परिभाशित नहीं होता है अता इन मानों को वास्तरी संख्याओं के समुच्चे में से हटा देते हैं तो ये इसका क्या बन जाता है फलन का डोमेन अन्य कुछ मानों के लिए हम मान निकाल लेते हैं Y का X के सभी संगत मानों के लिए Y के संगत मान आपको निकालने हैं जब X हमने माना है शुन्य शेक का शुन्य पर मान एक होता है पाई बाई टू पर हम देख रहे हैं फलन आप अरिभाशित मान रखता है शेक का मान पाई एक स्वस्ति अंश पर रिनेक हो जाता है थ्री पाई बाई टू पर फिर अनन्त मान रखेगा तू पाई पर यहाँ फिर से एक हो जाता है तो इस तरह X अक्ष पर डोमेन के अव्याओं को तथा Y अक्ष पर रेंज के अव्याओं को Y के मानों को लेकर इनके बिंदूओं को बना कर हम ग्राफ की रचना करते हैं एक्स पर कोण लेते हैं शुन्य यह पाई बाई टू पाई पाई बाई टू नब्याश का अंतर लीजे त्री पाई बाई बाई टू यह है टू पाई आप रिनात्मक मानों के लिए भी मान निकाल सकते हैं इधर कुछ मान और निकाल लीजे जब रेंड पाई बाई टू होगा एक्स का मान रिंड पाई, रिंड में 3 पाई बाई 2, रिंड में 2 पाई इन सभी मानों के संगत भी हम वाई के मान निकाल सकते हैं रिंड पाई बाई 2 पर भी फलन परिभाशित मान रखेगा पाई बाई टू, थ्री पाई बाई टू, फाई पाई बाई टू इन सभी मानों पर फलन परिभाशित नहीं है अर्था अनन्तमान रखता है ग्राफ अब बनाना शुरू कर सकते हैं जब X का मान शुन्य है तो हम देखते हैं Y का मान एक है Y उपर की ओर आप धन एक लेंगे और नीचे की ओर रिन एक लेते हैं शुन्य पर Y का मान एक है जब X शुन्य है Y एक है जब X का मान पाई बाई टू है तो यहां अनन्त मान रखता है अर्था पाई बाई बाई टू पर आते तक यहाँ अनन्त की ओर जाने लगता है इसी तरह πाई पर यहाँ रिन एक मान रखता है हमें यहाँ बिंदू मिल जाता है जब x πाई है तो y का मान रिन एक है 3 πाई बाई टू पर यहाँ फिर अनन्त की ओर जाते हुए हमें मिलता है पाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबा मिच में हमें कोई ग्राप प्राप्त नहीं होता है, root pi by 2 पर भी हम मान निकाल चुके हैं, अनन्त थी pi by two, root 2pi, पर भी मान निकाल ये, फिर हमको यह मिल जाएगा, एक मान और निकाल ये pi पर रिन पाई पर मान हमें फिर मिलेगा रिन एक रिन थ्री पाई बाई टू पर यह फिर परिभाशित हो जाएगा रिन टू पाई पर फिर हमें मिल जाएगा धन एक तो इस तरह विभिन्न मानों के लिए हमें यह फिर अनन्त की और जाता हुआ दिखेगा रिन पाइप पर यहां रिन एक है तो यहां फिर हमें अनंत से और थ्री पाइब आई टू पर फिर अनंत की ओर जाता हुआ दिखाई देगा तो इस तरह ग्राफ जब हम देखते हैं तो सेकेक्स का ग्राफ कई टू कडों में फ्राप्त होता है ग्राफ के गुण हम लेख सकते हैं ग्राफ कईटू कुड़ों में है तथा हम देख रहे हैं कि एक ही प्रतिमान की बार बार उनरा वृत्ति हो रही है तथा वाय कमान रिन अनंत से रिनेक के बीच में है तथा धन एक से लेकर अनंत के बीच में है एक से सद्यों बड़ा है तथा अनंत के बीच में वाय कमान हमें दिखाई देता है अर्था रिन एक बार नंतरा इसको बना देजिए से धन एक के बीच ग्राफ परिभाशित नहीं है ठीक है ग्राफ दो प्राफ पक्राफ व्राफ रे डात्राफ अन्सर企़ matter इसे प्रकार हम बना सकते हैं Y बराबर कोसेक X का ग्राफ हम जानते हैं कोसेक X, X के N पाइमान पर परिभाशित नहीं होता है अधा सभी वास्तविक संख्याओं के समुच्चे में से हमें N पाइमान को हटा देना चाहिए जहां N पोई भी पुर्णांख है अर्थाथ X के लिए डोमेन X के उन सभी मानों को वास्तविक संख्याओं के समुच्चे में से घटा देते हैं जो N पाइमान पर परिभाशित है जहां N पोई पुर्णांख है N बराबर 6 रखेंगे तो शुन्य एक रखेंगे तो पाई दो रखेंगे तो दो पाई तीन रखेंगे तो तीन पाई इत्यादी पर फलन परिभाशित नहीं है यह हम लिख सकते हैं अर्थात इन मानों के संगत फलन का अनंतमान होता है X और Y के भी भिन्नमान हम फिर ग्याद करते हैं और ग्राब बना सकते हैं आईए देखते हैं कुछ मानों को जब X शुन्य है फलन परिभाशित नहीं है अनंतमान रखता है X जब Y by 2 है कॉस का कोसिक का Y by 2 पर मान एक होता है X जब Πाई है, एक स्वस्यंश है यहां फिर अपरिभाशित है 3 पाई बाई बाई टू पर कोसिक का मान दिन्नेक हो जाता है 2 पाई पर यहां फिर अनंतमान रखता है अर्थात X के विभिन मानों के संगत हम Y के विभिन मान बना सकते हैं और इसे हमें कोशेक X कदरा प्राप्त हो जाएगा जब X शुन्य है Y अनंत मान रखता है Pi वाइ 2 पर Y का मान एक हमें प्राप्त होता है Pi पर यह फिर अनंत की ओर अग्रसीत है अरधा दिया हमें शुन्य से X जब शुन्य है अनंत से एक की ओर Pi वाइ 2 पर एक अपर आ जाता है और फिर अनंत की ओर जाता हुआ प्रतित होता है इसी प्रकार 3 Pi वाइ 2 पर इसका मान है रिन एक यह Pi पर अनंत से आता हुआ प्रतित होता है दर थ्रे पाई बाई टू पर रिन एक होगर टू पाई पर या फिर अनन्द की ओर चला जाता है तो इस तरह एक ही प्रतिमान की पुनरा वृत्ती बार बार होती है रिन एक से लेकर धानेक के बीच में हमें ग्राव प्राप्त नहीं होता है फिर से हम आप लिख सकते हैं यहाँ पर कि वाई का मान रिन अनन्द से लेकर रिन एक के बीच में है तथा उपर की ओर धान एक से लेकर अनन्द के बीच में मान रखता है रिन एक और धान एक के बीच में ग्राफ नहीं प्राप्त होता है ग्राफ कई टुकड़ों में है, तथा एक ही प्रतिमान की पुनरा वृत्ती, ग्राफ में होती है, आए देखते हैं अगला ग्राफ, प्रतिलों ट्रिकोंड में ती फालोनों का ग्राफ, कर्षा सकती है, तो, ब्राफ में है, तो, झालों में हो जाती है, उतकते हैं, तुक्राफ शवड़्हा हुआ़ों में।, यॉप प्रतिलोम त्रिकोर्ण मिती फलनों के ग्राफ में हमें सबसे पहले पढ़ना है वाई बराबर साइन इन्वर्स एक्स का ग्राफ एक्स के संगत मानों के लिए वाई के मानों को हम ग्राफ कवर बनाएंगे जिन्हां अंग्रित करेंगे और ग्राफ की रचना करेंगे जब वाई बराबर साइन इन्वर्स एक्स है तो हम लिखते हैं कि एक्स बराबर साइन वाई होगा और चुकि साइन का मान सदेव रिन एक से धन एक के बीच में सित होता है अर्थात साइन वा एक्स के बराबर है तो हमें एक्स का मान भी मिल जाता है रिन एक से धन एक के बीच में सित होगा आईए देखते हैं क्या मान हमें प्राप्त होते हैं जब X रिन एक और धन एक के बीच में इस्सित होता है जब X का मन रिन एक होगा तो Y का मन क्या होगा? जब X रिन एक होगा Y साइन इन्वर्स रिन एक होगा? साइन इन्वर्स रिन एक का मतलब है कि वह कुण जिस पर साइन का मान रिन एक होता है रिन चिन को यदि हम बाहर अटा दें तो साइन इन्वर्स एक भी लिख सकते हैं से हम साइन इन्वर्स माइनस वन माइनस साइन इन्वर्स वन हो सकता है होता है और यह हो गया Sin का मान 1 πाई वाई 2 अरुठाद नभ्यार्श पर होता है तो जब X का मान रेनेंग है तो हमें Y का मान मिलता है रेन्ड πाई वाई 2 जब X का मान शुन्य है Y हमें sin inverse शुन्य मिलता है अरुठाद वह कॉन जिस पर साइन का मान शुन्य हो तो वह कौन है शुन्य अर्थार जब X शुन्य है तो Y भी शुन्य है देखते हैं जब X एक हो तो Y का मान क्या होता है जब X का मान एक होगा तो Y है साइन इन्वर्स एक और साइन का मान किस कोन के लिए एक होता है यह हम निकालेंगे तो साइन का मान पाई बाई टू अर्थात नब्बे अंश पर एक होता है X के नवी भिन मानों के संगत Y के मानों को ग्राफ पेपर पर बनाते हैं X अक्ष पर X के मान लेंगे Y अक्ष पर Y के मानों को लेते हैं X का मान शुन्य इधर यादी हम धन एक और बाई और होगा रिन एक मान ले लेते हैं उपर की ओर? पाई बाई टू तो नीचे की ओर है रिन पाई बाई बाई टू? उपर और मान भी लिख सकते हैं हम पाई नीचे माईनस पाई 3 pi by 2, 2 pi या अन्य मानों को भी लिख सकते हैं दिखते हैं इन मानों को graph paper पर बना कर जब x का मान rin 1 है तो y का मान rin pi by 2 जब x rin 1 है तो y rin pi by 2 हमें पहला बिंदू प्राप्त होता है जब x 0 है तो y भी 0 है यह दूसरा बिंदू जब x 1 है तो y pi by 2 है जब x 1 है तो y का मान pi by 2 है अर्थाज graph हमें इस प्राकार प्राप्त होता है अन्य मानों के संगत भी आप बना सकते हैं से आईए देखते हैं y बराबर cos inverse x का graph कारोल जदूँ प्राफ न मानिदू क्श्वाफ़् व्र अन्य मान ये जख is clean जब y cos inverse x के बराबर हो तो हमें x का मान मिल जाता है cos y और हम जानते हैं cos y भी रिनेक से धानेक के बीच में इससे तरखता है इससे होता है मान रखता है रिनेक और धानेक के बीच में इसलिए x का मान भी rin x से धान 1 के बीच में होगा rin x से धान 1 के बीच में हम y के विफिन्न मानों को निकालते हैं जब x rin 1 हो x चुन नहीं हो और x 1 हो देखते हैं क्या है y का मान जब x का मान rin 1 है तो y cos inverse rin 1 cos का मान rin 1 किस कोण पर होता है यहां हमें निकालना है और वह कोण है x से अंश अर्थाद pi radial जब x का मान शुन्य हो तो y का मान होगा cos inverse शुन्य वह कोण जिस पर cos का मान शुन्य होता है वहाँ है pi by 2 radial अर्थाद नभ्य अंश जब x का मान एक है तो y है cos inverse एक अर्थाद वह को जिस पर cos का मान शुन्य होता है और वहाँ है शुन्य इन मानों को शाड़नी में लिख लेते हैं यहां pi यह है pi by 2 और यह है शुन्य graph पर अक्षयों को बनाईए x अक्ष और y अक्ष x पर हमें रिन एक से धन एक यह है शुन्य मान लेते हैं y अक्ष पर हमें कोणों को लेना है यह शुन्य यह pi by 2 और उपर pi इसी तरह रिनात्मक मानों को हम नीचे की और ले सकते हैं आईए देखते हैं क्या मान है जब x रिन एक है तो y pi है x के रिन एक मान पर y का मान pi है आता यह बिल्दू हमें राप्ठ हो जाता है यहाँ जब x शुन्य है तो y pi by 2 है x के शुन्य मान पर y का मान pi by 2 है इसी प्रकार जब x का मान धन एक है तो y का मान शुन्य है x के धन एक मान पर y शुन्य है तो हमें ग्राफ इस प्रकार का प्राप्ठ होता है तोड़ा से इसको ऐसा बनाए, स्मूथ कर, जब भी हम ग्राफ कीशते हैं, तो प्राप्त रेखा में कहीं तूटा-पूटा नहीं होना चाहिए, तो एक सरर रेखा से इसको आप जोड़िए, आईए देखते हैं अगला ग्राफ, वाई बराबर, टैन इन्वर्स एक्स का ग्र आप जब y बराबर हो 10 inverse x तो x बराबर हो जाता है 10 y हम जानते हैं 10 theta का मान जिन आनन्द से लेकर धन आनन्द के बीच में होता है x के विभिन मानों के लिए y के मान निकालना है जब हमें तो हमें यहां मिल जाता है x का मान रिन आनन्द से लेकर धन आनन्द के बीच में होगा तो x के रिन आनन्द धन आनन्द और बीच में एक मान ले लिजिए शुन्य मानों के लिए निकालते हैं क्या होगा y का मान जब x हो रिन आनन्द निकालते हैं तो y है 10 inverse रिननन्द X का वह मान वह कोण जिस पर 10 का मान रिननन्द होता है और वह कोण हमें मिलेगा रिन 5 by 2 जब X है शुन्य Y हमें मिल जाएगा 10 इन्वर्स 10 का मान शुन्य शुन्य कोण पर होता है जब X बराबर हो अनन्द तो Y हमें मिल जाएगा 10 इन्वर्स अनन्द मान का और यह है 5 by 2 रेडियन या 90 अंश पर 10 अनन्द मान रखता है जब X है रिन अनन्द मिला हमें रिन 5 by 2 जब X शुन्य है हमें Y का मान शुन्य मिलता है जब X आ परिभाशित अनन्द मान है Y हमें pi by 2 मिलता है X और Y के इन मानों के संगत ग्राफ की रचना करते हैं एक सक्ष पर रिन अनन्द, शुन्य और धन अनन्द मानों को हम इस प्रकार प्रदाशित कर सकते हैं Y पर कोणों को बनाते हैं आत्मक कोणों उपर की ओर शुन्य यह है pi by 2 pi नीचे की ओर रिन pi by 2 रिन pi इत्यादी मान हम लिख सकते हैं जब X का मान रिन अनन्द है Y का मान रिन pi by 2 है नीचे की ओर है शुन्य पर शुन्य है तद धन अनन्द पर यह pi by 2 के संगत प्रतीत होता है अर्थाद ग्राफ हमें इस तरह अनन्द से शुन्य की ओर आता हुआ यह शुन्य से फिर pi by 2 पर अनन्द की ओर जाता हुआ प्राप्त होता है तो देखा हमने Y is equal to 10 inverse X का अगला ग्राफ देखते हैं Y is equal to mod X का ग्राफ मापांक फॉलन का ग्राफ मापांक फॉलन जो की परिभाशित होता है Y बराबर mod X से X कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है X का कोई भी मान हम अपने इच्छा से ले सकते हैं तो सभी वास्तविक संख्याओं का समुच्चे X फलन का डोमेन है X सभी वास्तविक संख्याओं का समुच्चे है परन्तु Y के मान सद्य धनात्मक प्राफ्थ होते हैं योकि मापांक क्या करता है रिनात्मक संख्याओं का मापांक भी धनात्मक होता है आताव Y हमें R में से रिनात्मक को हटा दीजिए तो सभी धनात्मक संख्याओं का समुच्चे हमें प्राफ्थ होता है रेंज के तौर पर रेंज के रूप में अब X के अभी धनात्मक मान रखते हैं हम और Y के संखत मान प्राफ्थ करते हैं आए देखते हैं हमें क्या मान प्राफ्थ होते हैं कुछ रेंज आत्मक और कुछ धनात्मक मानो को ले लेते हैं X के रेंज 2, रेंज 1, 0, 1 और 2 मान ले लीजे मूल बिंदू के आसपास के बिंदू देखते हैं क्या मान प्राफ्थ होता है Y का हमें जब X पराबर रेंज 2 हो तो Y का मान रेंज 2 का मापांग प्राफ्थ होता है 2 मापांग रेंज आत्मक संख्याओं को भी धनात्मक कर देता है इसी प्रेकार जब X का मान रेंज 1 है तो Y हमें रेंज 1 का मापांग अर्था धन 1 प्राफ्थ होता है 6 का मापांख 6 प्राथ होगा 1 का मापांख 1 तथा 2 का मापांख हमें 2 प्राथ होगा इन बिंदूहं को ग्रााफ पर बनाने के लिए हम X, X पर X के मान और Y, X पर Y के मानों को लेते हैं X के मान 9 एक, धो 3, 4 दनात्मक दिशा में रिन एक, रिन दो, रिन तेन, रिन चार इत्यादी है नात्मक दिशा में Y पर उपर की ओर एक, दो, तीन, चार मान हम ले सकते हैं और नीचे की ओर रिन एक, रिन दो, रिन तेन इत्यादी मान हम ले सकते हैं आईए बिंदों को बनाते हैं जब X का मान रिंदो है जब X रिंडो है तो Y हमें दो प्राप्त होता है विद्दो को बनाएंगे जब X रिंड एक है तो Y धन एक है जब X शुन्य है तो Y शुन्य है जब X एक है तो Y भी एक है जब X दो है तो Y दो है अता हमें ग्राफ सरल रेखा के रूप में प्राप्त होती है तो यह ग्राफ हमें मिलता है मापांग फरन का ग्राफ y is equal to mod x का ग्राफ ग्राफ के गुल्ड आप देख सकते हैं ग्राफ पूर्णतया धनात्मक वायक्ष परिस्ति थे नीचे की और ग्राफ हमें फ्राफ नहीं हुआ आप लिख सकते हैं ग्राफ पूर्णतया धनात्मक वायक्ष परिस्ति थे वायक्ष के साप एक्ष सम्मिध है और जब ग्राफ वायक्ष के साप एक सम्मिध होता है हम लिख सकते हैं कि दिया गया फलन मापांग फलन एक सम्मिध है आईए देखते हैं इसके बाद महत्तम पूर्णांग फलन अच्टब वायक्ष देखते हैं महत्तम पुर्णांग्वलन का ग्राफ लृण कि बच्ट स्वाइब कि बवक्ट स्वांग्वलन का ग्राफ कि भीन वाय बराबर जब बड़े कोस्टत में X लिखा हो तो यह महात्तंपूर्णांग फुलन को प्रदर्शित करता है दथा महात्तंपूर्णांग फुलन का है मतलब यह है कि यह X में वह पुलनांग मान है जो X से बड़ा ना हो थोड़ा से इसको रिवाइस करें तो मतलब पुलनांग फुलन पहरे भी पढ़ चुके है एक अंतराल में X लिखा है उदारण के लिए मैंने बताया था आपको यदि मतलब पुलनांग फुलन पाई का मान हमें निकालना हो तो यह मान होता है तीन तो हम जानते हैं पाई का मान बाइस वटे साथ या तीन दशमलो एक चार लगभग मान होता है पर जब महतम पुलनांग फुलन में इसके मान को हम निकालते हैं तो हम इसे क्या लिखेंगे सेफ तीन लिखेंगे वह मान वह पुलनांग मान जो X से बड़ा ना हो पाई से बड़ा ना हो क्या लिखेंगे हम तीन तो इस तरह जब हम महतम पुलनांग फुलन का ग्राव प्राप्त करते हैं तो X के लिए जो हम विभिन मान लेते हैं X को भी वास्तर एक संख्या हम ले सकते हैं तो यह विभिन अंतरालों में जिसे 6-1, 1-2, 2-3 के लिए के बीच में जब मानों को लेते हैं तो वाय भी हमें इसी प्राकार अंतरालों के रूप में प्राप्त होता है 6-1 के बीच में मान हमें मिलेगा 6-1 पर हम किस मान बीच को लेंगे? 6-1 को एक से दो के बीच में अंदराल है तो हम वहाँ पर क्या लेंगे एक से दू 1 से 2 में हम किस बिंदु को पुर्णांग लिखेंगे 1 को 2 से 3 पर वाय हमें मिलेगा 2 से 3 की और तो 2 को हम पुर्णांग मान लिखेंगे उसी तरह 3 से यदि 4 बनाना है तो 3 से 4 पुर्णांग मकसंख्याओं के लिए हम बना सकते हैं रिण एक रिण दो नीचे की और भी है रिण एक रिण दो रिण एक से दो रिण दो से रिण तीन तो इस दरह हम जब देखते हैं मातम पुर्णांग फलन तो हम लिख सकते हैं कि यहां सिर्फ प्राथम और थ्रिती चतुर्धांश में होता है ग्राथम प्राथम और थ्रिती चतुर्धांश में से तक कई टुकड़ों में हैं अलग अलग तुकड़ों में हैं और जब ग्राथम कई अलग अलग तुकड़ों में हैं तो हम लिख सकते हैं कि फलन सतत नहीं है आएए देखते हैं स्पिग्नम फरन का ग्राफ जब फलन वाई मॉड एक्स से परिभाशित हो तो इस फलन को हम सिग्नम फलन कहते हैं तो य बराबर मॉड एक्स बाइक्स जबकि एक्स शुन्ने के बराबर नहीं है तथा यह शुन्ने होता है जब एक्स शुन्ने के बराबर है इस फलन को हम सिग्नम फलन कहते हैं जब य मॉड एक्स बाइक्स से परिभाशित हो तो इस फलन को हम सिग्नम फलन कहते हैं य बराबर मॉड एक्स बाइक्स जब एक्स शुन्ने के बराबर नहीं है तथा यह शुन्ने होता है जबकि एक्स का मान शुन्ने के बराबर है हम एक्स के कोई भी मान ले सकते हैं जिग्नम फलन का डोमेन सभी वास्तरिक संख्याओं का समुच्चे होता है तो X के लिए हम कोई भी मान ले सकते हैं यह हम जानते हैं सब ही वास्तोविक संख्याओं का समूच्च्च है पलन का डोमेन है लेकिन जब हम range की बात करते हैं तो Y का मान हमें सदे हो या तो धनेक प्राप्ठ होता है या तो रिनेक प्राप्ठ होता है तो था x बराबर 0 पर 0 प्राप्त होता है जदी x बराबर 2 उदारण के लिए जब x 2 के बराबर है तो y का माल 2 के मापांग बटे 2 के बराबर होगा 2 का मापांग 2 होता है और 2 बटे 2 या सद्य एक होगा इसी तरह यहाँ पर x जो है वह है शुन्ने से बड़ा है यहाँ पर जो x है वह शुन्ने से बड़ा है रिनात्मक संख्याओं के लिए जब हम x कोई रिनात्मक संख्या लेते हैं उदारण के लिए जब X रिन दो हो तो Y बराबर रिन दो का मापांग रिनात्मक संख्याओं को भी धनात्मक कर देता है रिन दो बटे दो और यह मान आ जाता है तो रिन एक अता सभी रिनात्मक संख्याओं के लिए वाय रिन एक है सभी धनात्मक वास्तव एक संख्याओं के लिए वाय का मान हमें धन एक प्राप्त होता है ग्राफ इसे बनाते हैं तो ग्राफ पर इसे हम बना सकते हैं पहिए एक सभी धनात्मक संख्याओं के लिए वाइका मान धनेक होगा तता सभी रिनात्मक संख्याओं के लिए X के सभी रिनात्मक मानों के लिए Y का मान सदयो रिन एक होगा तो सभी धनात्मक संख्याओं के लिए हमें धन एक मान प्राप्त होता है तता सभी रिनात्मक संख्याओं के लिए Y का में रिन एक मान प्राप्त होता है आता ग्राफ दो सरल रेखाएं प्राप्त होती है एक धन कर दूसरी रिनात्मक एकसक्ष की और जा रही है दोनों ही सरल रेखाए एकसक्ष के समनांतर हैं तथा अक्ष से 18 दूरी पर इस्थित्धें पर विप्रित दिशह में हैं भर्किपुन भी आप लिख सकते हैं ग्राफ एक्स अक्ष के समांतर है तथा अक्ष से दोनों और इकाई दूरी पर है आई आप भ्यास से कुछ प्रेशन करते हैं आई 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 देखते हैं आभ्यास प्रश्णावली का एक प्रश्ण y बराबर एक बटे एक्स का आलेक खीची है बनाते हैं इस प्रश्ण को आले खीचने के लिए हमें एक्सिवी भिन्नमानों के संगत वायके मान प्राप्त करने चाहिए हम देखते हैं जब एक्स का मान शुन्य होगा फॉलन आप परिभाशित मान रखेगा एक बटे शुन्य जब एक्स का मान शुन्य होगा वायका मान एक बटे शुन्य अर्थात आप परिभाशित मान रखेगा जब एक्स एक रख होगा जब एक्स का मान एक है वायका मान एक बटे एक अर्थात एक होगा इसी तरह जब एक्स का मान दो है तो हमें वायका मान एक बटे दो प्राफ होता है कुछ रिनात्मक मानों को भी हम निकाल सकते हैं आए निकालते हैं जब एक्स का मान रिन एक हो वायका मान एक बटे रिन एक अर्थात रिन एक प्राफ्थ होगा एक्स के रिन दो मान पर वायका मान एक बटे रिन दो अर्थात रिन एक बटे दो प्राफ्थ होता है इन मानों को एक्स अक्स और वायक्स पर लेकर ग्राफ बनाते हैं X पर यह शुन्य मान है 1, 2, 3, 4 धनात्मक X पर लिखते हैं रिन 1, रिन 2, रिन 3, रिनात्मक बाइदिसा में लेनी हैं आपको संख्या हैं इसी तरह 1, 2, 3, 4 मान वायक्ष के उपर की ओर तथा रिन 1, रिन 2 मान सब नीची की ओर आपको लेने चाहिए आईए इन मानों को बनाते हैं, जब X शुन्य है तो Y अनन्त मान रखता है X जब 1 है, तो Y का मान 1 है X जब 2 है, तो Y का मान 1 बटे 2 हो जाता है घर जाता है अधा शुन्य पर ग्राफ अनन्त से आता हुआ प्रतीत होता है एक पर एक होता है, दो पर एक बटे दो होता है, तथा जैसे ही हम X को अनन्त की और ले जाते हैं, या फिर शुन्य मान की और अग्रशित हो जाता है रिनात्मक मानों के भी ग्राफ आप बना सकते हैं, जब X रिन एक है, Y भी रिन एक है जब X रिन दो है, तो Y का मान रिन एक बटे दो है, तथा जैसे ही X का मान शुन्य पर अनन्त है, अनन्त से एक बटे दो, रिन एक और वापस यहाँ अनन्त की और जाता हुआ, प्रतित होता है तो Y भी राबर एक बटे एक्स का ग्राफ दो अलग अलग दिशा में पहले और तीस्ते चतुर ठाश में हमें प्राप्त होता है, अनन्त से जीरो की और आता है, और यहाँ पर शुन्य से अनन्त की और जाता हुआ प्रतित होता है तो यह ग्राफ है Y भराबर एक बटे एक्स का ग्राफ तो आज हमने पढ़ा वेमिन फननों के ग्राफ, त्रिकोड मिती फलनों के ग्राफ, प्रतिलों त्रिकोड मिती फलनों के ग्राफ, मापांग फलन, मात्तमपुर्णांग फलन, सिग्नम फलन का ग्राफ, तथा Y भराब पर एक बटे एक्स का graph.